हेलो हेलो, आवाज़ आ रहा है? बताइए लोग एक बार, आवाज़ आ रहा है अच्छा से कि नहीं? और क्वालिटी कैसा है? वीडियो क्वालिटी कैसा दिखाई दे रहा है? बढ़िया बढ़िया, ठीक है। तो आज हम लोग शुरू करते हैं, पहला लाइव सेशन हम लोग शुरू करने वाले हैं, दो चार पाँच मिनट का ही है। तो हमारे पास कुछ हम physics के बातों को आपको समझाते हैं, साइंस के बातों को समझाते हैं। अभी धीरे धीरे हम लोग आगे बढ़ेंगे और लेक्चर आगे बढ़ता जाएगा। छोटा सा लेक्चर हमारे सामने आ रहा है, तो आप समझिए लो। जैसे कि देखिए, आपसे कहा जाए एक बॉडी जो है पच्चीस किलोग्राम का एक बॉडी है और एक यहाँ भी पच्चीस किलोग्राम का बॉडी है, दो पर्सन है, इस तरह से एक ज़मीन है यानी ग्राउंड लेवल है, इस तरह से फ्लोर पर यह खड़ा है और इस मास को पुल कर रहा है, ठीक है, इधर से पुल कर रहा है, मतलब ऊपर से नीचे में खींच रहा है। और एक वही पर्सन है सपोज that, और इस मास को ऊपर की तरफ इस तरह से डायरेक्ट खींच रहा है, मतलब एक डायरेक्ट खींच रहा है और एक ऊपर से नीचे की तरफ खींच रहा है। अब आपसे पूछा जाएगा क्वेश्चन, आपसे एग्जाम में पूछ देगा कि देखिए किस केस में, दो फिगर दे देगा आपसे और पूछेगा कि बताइए किस केस में पर्सन को इस बॉडी को खींचना आसान होगा। तो आपसे कहा जाएगा किस केस में पर्सन जो है आसानी से बॉडी को खींच लेगा। तो आप लोग एक बता दीजिए किस केस में आसानी से खींच पाएगा, आप अंदाज लगाइए इसमें किस केस में आपको खींच पाएगा आसानी से। ऑप्शन ए आपके सामने दिखाई दे रहा है, ऑप्शन बी दिखाई दे रहा है, तो आप बताइए इसमें किस केस में आसानी से वस्तु को खींच पाएगा पर्सन। कमेंट कीजिए, देखते हैं कौन-कौन समझ पा रहा है। बताइए, यहाँ एक ऑप्शन ए है और एक बी है, किस केस में आसानी से खींच पाएगा? फर्स्ट केस, ठीक है, नीरज कुमार फर्स्ट केस। और बताइए लो, सेकेंड वाला बी, बी, ठीक है, बी ऑप्शन, बढ़िया, बी। रीजन बताइए, एक आध रीजन लिखे लो, मेन रीजन लिखिए, मेन रीजन बताइए, कारण बताइए, एक कारण बताइए, एक लाइन में एक कारण बताइए।
चलिए बढ़िया, ऑप्शन तो पकड़ लिए हैं लोग। आइए तो हम लोग समझते हैं कि आखिर बी रीजन में क्यों ऐसा हो पा रहा है। तो सबसे पहले बताइए कि इसमें जो बॉडी है यहाँ पे, इसका जो वेट है नीचे की तरफ हम कहें, इस बॉडी का जो वेट होगा आप बता दीजिए कितना होगा, 25 जी वेट होगा, 25 जी वेट होगा नीचे की तरफ। और ऊपर जो इसमें टेंशन दिखाई देगा वह होगा टी। हम जानते हैं स्ट्रिंग में टेंशन दोनों तरफ लगता है। उसी तरह से हम बात करें कि यहाँ भी टेंशन होगा, सेम स्ट्रिंग में सेम टेंशन होगा। तो अब देखा जाए ये जो पर्सन है, इस पर्सन का वेट कितना काम करेगा, जो भी इसका वेट होगा, मान लेते हैं इसका वेट कुछ होगा एम जी, ये जो पर्सन है इसका वेट होगा एम जी। अब देखा जाए ऊपर की तरफ रिएक्शन फोर्स, यानी यहाँ पे रिएक्शन फोर्स हम लोग देख सकते हैं, ऊपर की तरफ आपको एक रिएक्शन फोर्स काम कर रहा है आर। नीचे हम देखेंगे इस वाले केस में, यानी हम यहाँ पे पर्सन पर जाके देखें तो पहला नंबर तो ध्यान दीजिए, एक बॉडी को यदि हम तोड़ दें, बॉडी पर जो फोर्स लग रहा है उसको यदि हम बैलेंस करें तो ये होगा आपका 25 जी, और ऊपर की तरफ एक टेंशन काम करेगा टी, और यानी टी जो होगा यहाँ पे। और उसके बाद यदि हम बात करें कि इस पर्सन पर यदि हम देखें कि कौन-कौन रिएक्शन काम कर रहा है, कौन-कौन फोर्स काम कर रहा है, तो पर्सन पर देखिए एक दो फोर्स ऊपर की तरफ काम कर रहा है पर्सन पर। एक तो हमारा फोर्स काम करेगा कौन, रिएक्शन फोर्स, और एक फोर्स काम करेगा कौन, आपका टेंशन फोर्स, ऊपर की तरफ टेंशन फोर्स काम करेगा। उसके बाद हम देखें पर्सन का जो वेट होगा, मान लेते हैं जो पर्सन का वेट होगा या कुछ कोई भी पर, मान लेते हैं हम इस कितना हो मास वाला एक पर्सन हम लोग ले लेते हैं, सपोज that M जो पर्सन है इसका हम मास, मास ले लेते हैं, सपोज that यह है 60 किलोग्राम का कोई पर्सन है, 60 किलोग्राम का, मतलब यह भी पर्सन आपका कितने किलोग्राम का हो जा, मान लिया जाए 60 किलोग्राम का। तो हम लोग देखते हैं कि क्या हाल है, कौन से केस में ज़्यादा से ज़्यादा जो है कंफर्टेबल फील करेगा, रिएक्शन मतलब कहाँ दिक्कत होगा ज़्यादा, तो यहाँ देख सकते हैं दिक्कत कहाँ ज़्यादा होगा और कहाँ आसानी होगा। तो इसका जो वेट होगा पर्सन का नीचे एम जी, यानी हो जाएगा आपका 60 जी होगा, 60 जी होगा। अब आपसे कहा जाए कि टेंशन का मान यदि ढूंढने के लिए कहा जाए तो आप जानते हैं कि जो टेंशन का मान इस केस में कितना हो जाएगा, तो टेंशन का मान आप जानते हैं इक्विवेलेंट कर लीजिएगा तो टी बराबर हो जाएगा 25 जी, यानी यहाँ जो टेंशन होगा वह होगा 25 जी। माने ऊपर की तरफ तो आपके पास दो फोर्स हो गया, यानी यहाँ हो जाएगा 25 जी और प्लस are और बराबर 60 जी, क्योंकि दोनों बैलेंस होगा। तो आर का जो मान यहाँ निकलने वाला है, सपोज that 60 में से यदि हम 25 घटाएंगे तो हो जाएगा आपका 35, यानी 35 जी होगा। यानी यहाँ जो हमारा रिएक्शन फोर्स काम कर रहा है वह 35 जी है। और इस वाले केस में यदि हम देखें कितना रिएक्शन काम करेगा, तो हम यहाँ देखेंगे इसका जो वेट होगा आप जानते हैं टेंशन टी होगा, इसका भी वेट 25 जी होगा। इसमें जो पर्सन पर रिएक्शन काम करेगा आर, और इसका भी वेट होगा 60 जी।
तो टी बराबर इस केस में भी निश्चित ही बराबर होगा किसके, 25 जी के। लेकिन पर्सन पर यदि हम देखें कि फोर्स कौन कौन लग रहा है पर्सन पर, तो पर्सन पर एक फोर्स लगेगा ऊपर की तरफ आर, इस पर्सन पर एक फोर्स नीचे काम कर रहा होगा 60 जी, और एक जो नीचे की तरफ काम कर रहा है वह है टी, जो कि है 25 जी। तो ध्यान रखिएगा इस केस में यदि हमसे कोई कहे कि पर्सन पर कितना फोर्स लग रहा है, रिएक्शन लग रहा है, तो वह होगा 60 यानी 85 जी। तो चूंकि नेक्स्ट यानी ए वाले केसेज में, ए वाले केस में ज्यादा से ज्यादा रिएक्शन लग रहा है, इसका मतलब यह हुआ कि आपका जो है ज्यादा रिएक्शन दिक्कत यहाँ पर होने वाला है कि नीचे से ग्राउंड ज्यादा इसको फोर्स लगा पा रहा है यहाँ पे, यानी जमीन जो है इस वाले केस में यानी ए वाले केस में पर्सन पर ज्यादा रिएक्शन लगा पा रहा है, जबकि इस वाले केस में रिएक्शन बहुत कम है, 25 जी है, 35 जी है, और इस वाले में आपका रिएक्शन फोर्स है 85 जी। इसका मतलब जो है आपका जो केस ए होगा वह ज़्यादा आसान होगा किसी वस्तु को खींचने के लिए, यानी केस ए जो हुआ ज़्यादा आसान होगा, यानी पुली लगा के यदि आप खींचते हैं तो आपके लिए बहुत ही क्या होगा, आसान होगा। ठीक है, तो आप इस वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा और कमेंट करते रहिएगा क्या क्या किस टॉपिक पर आपका जो है छोटा छोटा जो टॉपिक है किस किस एरिया से आपका लेक्चर आना चाहिए। बाकी जो लॉन्ग लेक्चर है आपका आता रहेगा। अभी वेक्टर का लेक्चर शुरू हुआ है physics में, दो लेक्चर आ चुका है, एक लेक्चर लास्ट आने वाला है। ठीक है, धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए।